प्रिय विद्यार्थियों, बीए पार्ट द्वितीय इतिहास विषय के विद्यार्थियों हेतु भारतीय संस्कृति के मूल आधार के अंतर्गत आज का हमारा अध्ययन बिंदु है भारतीय संस्कृति की विशेषताएँ। देखिए, भारतीय संस्कृति की गणना विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में होती है। जिस समय यूनान में संस्कृति का विकास प्रारंभ हुआ था, उस समय भारत की संस्कृति हजारों वर्ष पुरानी हो चुकी थी और इसके प्रमुख अंगों का विकास भी हो चुका था। भारतीय संस्कृति यो तो सनातन है, परंतु इसके ज्ञान का इतिहास प्रारंभ होता है सैंधव युग से। सैंधव सभ्यता के धर्म, कृषि कर्म, पशुपालन, पूजन अर्पण, स्नान ध्यान, आभूषण, स्थापत्य, लिपि और आयुध, इन सब का प्रभाव हमें परवर्ती युगों में स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। सैंधव सभ्यता के बाद उदात्त आदर्श रखने वाली आर्य जाति विपुल जीवन समृद्धि लेकर भारत में प्रकट होती है। यहाँ आर्य एवं अनार्यों के बीच संघर्ष होता है, परिणाम स्वरूप वर्ण व्यवस्था का निर्माण होता है। दक्षिण से द्रविड़ों के स्थापत्य, साहित्य, नगर निर्माण आदि देखकर उनकी संस्कृति की गहराई का हमें बोध होता है। वेदों में आर्यों एवं अनार्यों के बीच संघर्ष की छाया तो हमें दिखाई पड़ती है, लेकिन आर्यों और द्रविड़ों के बीच किसी विशेष संघर्ष का इतिहास प्राप्त नहीं है। बल्कि इन दोनों ही वर्गों में, आर्य और द्रविड़ों में सहयोग एवं संयोग के उदाहरण प्राप्त होते हैं और इनके परस्पर सहयोग और संयोग से एक भव्य संस्कृति का भारत में जन्म होता है, जिसे कालांतर में हिंदू संस्कृति के नाम से परिभाषित किया जाता है। इसमें वैदिक और श्रमण सांस्कृतिक धाराओं का समन्वय हुआ। यह संस्कृति प्राचीन काल में अनेक उतार चढ़ावों से गुजरी है। पूर्व मध्यकाल में जब इसका विकास रुक सा गया था, तब नाथों, सिद्धों और विशेषतः मध्यकालीन जो भक्ति संत हुए, उन्होंने हमारे हिंदू संस्कृति या भारतीय संस्कृति की पुनर्व्याख्या की। इसी प्रकार मुगल साम्राज्य के बाद स्थापित होने वाले ब्रिटिश शासन के दौरान भारत, भारतीय संस्कृति में पुनर्जागरण का काल आया। लेकिन इन सभी उतार चढ़ावों के बीच हमारी सांस्कृतिक विशेषताएँ कभी विलुप्त नहीं हुई।
अनेक अर्थों में आज भी हमारे जीवन मूल्य और आदर्श वही हैं जो वैदिक काल में थे। भारतीय संस्कृति अपनी प्रकृति से ही आध्यात्मिक या धर्म प्रधान है। भारतीय संस्कृति के आलोचकों ने भी इस विशेषता को स्वीकार किया है। इसी विशिष्टता के कारण हमारी संस्कृति विश्व भर में मानी जाती है। भारतीय संस्कृति की आध्यात्मिकता इसको अन्य संस्कृतियों से या अन्य सांस्कृतिक धाराओं से एक पृथक स्वरूप प्रदान करती है। भारतीय संस्कृति के लिए सत्य एक अनुभूति है, उसे बुद्धि से नहीं अपितु साक्षात्कार से जाना जा सकता है और वह अनुभूति उसके सभी तथाकथित कथित मानकों को आमूलतः बदल देती है। इसलिए भारतीय मनीषियों ने ऐसी साधना शैलियों को विकसित किया जिनसे आध्यात्मिक प्रेरणा से दीप्त मानव को वह मार्ग स्पष्ट दिखाई दे जो उसे अपने गंतव्य तक ले जा सके। संभवतः लक्ष्य की ऊंचाई को ध्यान में रखते हुए भारतीय चिंतन में ईश्वर में विश्वास और उससे भी अधिक गुरु की उपयोगिता पर बल दिया गया है। भारतीय चिंतन ने लौकिकता एवं आध्यात्मिकता को जीवन के दो परस्पर एवं पृथक ध्रुवों के रूप में स्वीकार नहीं किया। इन दोनों को पृथक किया ही नहीं जा सकता। स्वयं लौकिक का सबसे सुंदर और सबसे उदात्त अलंकरण आध्यात्म है, चाहे राम और सीता हों, बुद्ध या युधिष्ठिर हों, उनके व्यक्तित्व का आकर्षण उनकी आध्यात्मिकता में अडिग आस्था है। जीवन की कठिनतम घड़ियों में भी उनके स्वरों में किसी प्रकार की अनास्था का भाव हमें दिखाई नहीं पड़ता है। यही चीज़ आध्यात्मिकता में अडिग विश्वास इन महापुरुषों को देवताओं से ऊपर उठाकर दिव्य बना देता है। देवता तो स्वर्ग की शाश्वत ऐश्वर्य एवं भोग की कामना रखते हैं, पर राम ने तो सारे ऐश्वर्यों को त्याग कर अकथनीय आंतरिक ऐश्वर्य को प्राप्त किया। वह हमारे सारे व्यक्तित्व को भीतर तक प्रभावित करता है और हमारे मन में इस इच्छा को पुष्ट करता है कि हम भी उन जैसे बन जाएँ या बनने की कोशिश करें।
इसी दृष्टि से महाभारत के कृष्ण का व्यक्तित्व भी अप्रितम है। जहाँ भी लौकिक कठिनाइयों के बीच मनुष्य त्रस्त है, वहीं उनकी वाणी आज भी भीतर के स्रोतों से उसे जीवन शक्ति प्रदान करती है। कृष्ण तो व्यक्ति को भीतर से प्रेरित करते हैं, अपनी उपस्थिति मात्र से हृदय को निर्मल कर देते हैं। इसी प्रकार बौद्ध दर्शन मानता है कि प्रत्येक व्यक्ति में एक बुद्ध की संभावना निहित है। किसी देश की संस्कृति का वास्तविक रूप क्या है, इसको जानने का उपाय है उस देश के महापुरुषों को जानना। अगर हम आधुनिक काल को लें तो देखेंगे कि यूरोप के महापुरुषों में Marx, Darwin, Freud, Hitler, Lenin, Churchill इत्यादि के नाम पर्याप्त सुविदित हैं। भारत के इस युग के महापुरुष हैं महापरम रामकृष्ण, महायोगी अरविंद, महर्षि रमन, टैगोर और गांधी इत्यादि। यह सत्य है कि यूरोप के महापुरुषों की महानता में संदेह नहीं किया जा सकता, परंतु इस तुलना से यह स्पष्ट है कि अगर यूरोप में लोकप्रिय महापुरुषों में राजनीतिज्ञ, वैज्ञानिक और अधिनायक इत्यादि हैं तो भारत के जन नेता हैं संत, योगी और महात्मा। यह भारतीय संस्कृति की आध्यात्मिकता का अकाट्य प्रमाण है। कुछ पश्चिमी लेखकों ने भारतीय संस्कृति की इस विशेषता को लेकर भारतीय संस्कृति पर अति आध्यात्मिकता का आरोप लगाया है और कहा है कि इससे वैराग्य और निष्क्रियता की भावना को बल मिलता है। परंतु इस आरोप में कुछ सार नहीं है। भारतीय संस्कृति आध्यात्मिक होते हुए भी इस लोक के सुख की उपेक्षा नहीं करती है। प्राचीन भारतीयों द्वारा की गई भौतिक प्रगति इसका प्रमाण है। भारतीयों ने सदैव जीवन के सर्वोत्तमुखी विकास पर बल दिया है। इसलिए उन्होंने मनुष्य के लिए जो लक्ष्य निर्धारित किया है, उसमें धर्म और मोक्ष के साथ अर्थ और काम भी आ जाते हैं। इसमें संदेह नहीं है कि इसमें मोक्ष को प्रधानता दी गई है और उसके साधन स्वरूप धर्म को, परंतु अर्थ और काम को भी यथोचित महत्व भारतीय संस्कृति में प्रदान किया गया है। इसलिए कहा जा सकता है कि मनुष्य की सर्वांगीण उन्नति भारतीय संस्कृति का प्रमुख लक्ष्य है। इसीलिए हम प्राचीन भारतीयों को एक और वेदांत जैसे गूढ़ दर्शन और योग जैसी गूढ़ क्रिया का विकास करते देखते हैं तो दूसरी ओर साम्राज्यों का निर्माण, विदेशों में भारतीय धर्मों का प्रचार और अर्थोपार्जन के लिए विदेश गमन तथा विज्ञान, साहित्य और कला में अभूतपूर्व प्रगति करता, करते हुए भी पाते हैं। महाभारत के शांति पर्व में धर्म, अर्थ, काम एवं मोक्ष को लेकर एक अध्याय में कुछ विस्तार से चर्चा हुई है। इस अध्याय में युधिष्ठिर प्रश्न उठाते हैं कि प्राय लोगों की धर्म, अर्थ तथा न्याय की ओर प्रवृत्ति होती है। इनमें कौन सर्वश्रेष्ठ, कौन मध्यम तथा कौन लघु है? विदुर धर्म को सर्वश्रेष्ठ बताते हैं, अर्जुन अर्थ को, भीम काम को और स्वयं युधिष्ठिर मोक्ष को। युधिष्ठिर की दृष्टि से जो व्यक्ति न अर्थ में लगा है।